मौसम बिगड़ने वाला है। दुनिया कुछ भी कर ले, मैं और आप लोग और जितने भी पॉजिटिव लोग हैं सब के सब जिंदा हैं।
नमस्कार, जनभावना टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं हूं गार्गी। पठान फिल्म से शाहरुख चार साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी को तैयार है, पर इसी फिल्म के बेशर्म गाने और दीपिका के भगवा रंग के बिकनी ने विश्व हिंदू परिषद और भी कई लोगों की भावनाओं को आहत किया है, जिसके चलते इस फिल्म को बॉयकॉट करने की बातों ने सोशल मीडिया पर तूल पकड़ा हुआ है और लगातार उस सीन को हटाने की भी मांग की जा रही है, नहीं तो फिल्म रिलीज नहीं होने दिया जाएगा। पर इसी बीच किंग खान और भी बी टाउन सितारे पहुंचे KIFF कोलकाता के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल कार्यक्रम में, जहां रानी, बिग बी, जया बच्चन और शत्रुघ्न सिन्हा भी शामिल थे। तो वहीं स्टेज पर शाहरुख ने बड़े स्मार्ट मूव लेते हुए ट्रोलर्स को करारा जवाब दिया और किसी को बुरा भी नहीं लगने दिया, क्योंकि उन्होंने बातों ही बातों में बोल दी दिल की बात। बेशर्म गाने को लेकर कहा कि फिल्म सोसाइटी को बदलने का एक जरिया है, तो वहीं कुछ लोग सोशल मीडिया पर नेगेटिविटी फैला रहे हैं, पर दुनिया चाहे कुछ भी कर ले, आप, मैं और जितने भी पॉजिटिव लोग हैं जिंदा है। इससे साफ समझ आ रहा है कि शाहरुख ने बड़े ही सादगी से अपने दिल की बात को सबके सामने रखा और किसी को बुरा भी लगने नहीं दिया। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनभावना टाइम्स। नमस्कार।